नमस्कार किसान भाइयों, farming tech and review channel में आपका स्वागत है। मेरा नाम है सुरेश सिंह। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे ड्यूपॉन्ट कोराजन के बारे में। क्या कोराजन दाना चमकदार या मोटा बनाता है या कोराजन से भरपूर पैदावार होती है? तो किसान भाइयों, कोराजन ऐसा कोई भी काम नहीं करता है और ऐसा कोई भी फ़ायदा नहीं करता है। तो फिर कोराजन से क्या लाभ है और यह क्या काम करता है और इससे क्या फ़ायदा है, देखिए इस वीडियो में। किसान भाइयों, सबसे पहली बात, इसमें स्पष्ट लिखा हुआ आता है ड्यूपॉन्ट कोराजन इंसेक्ट कंट्रोल, यानी कीट नियंत्रण। तो इसका मुख्य कार्य कीटों को नियंत्रित करना या कीटों को मारना होता है। यह बात कंपनी ने इसके ऊपर दर्शाई है। अब बात करते हैं दानों को भरना या भरपूर पैदावार देना, यह पूरी प्रोसेस अलग है। यह काम पोषक तत्वों का होता है। दाना भरना या चमकदार दिखाई देना, यह कार्य मुख्य रूप से पोटाश का होता है। भरपूर पैदावार देना, यह सोलह प्रकार के अलग अलग पोषक तत्वों के कार्य होते हैं और ऐसा कोई तत्व कोराजन के अंदर नहीं होता है। इसका काम सिर्फ कीटों को नियंत्रण करना ही होता है। किसान भाइयों, बात करते हैं कोराजन के कार्य क्षमता के बारे में। इस पे दूसरी बात जो दर्शाई गई है, पावर पावरेड बाय रिनेक्सीपियर, यानी रिनेक्सीपियर द्वारा संचालित। रिनेक्सीपियर ड्यूपॉन्ट के इंजीनियरों द्वारा बनाया गया वो रसायन है जो लेपिडोप्टेरा से संबंधित कीड़ों कीटों के अंडा और लार्वा को नियंत्रित करता है और लंबे समय तक इसका इफेक्ट रहता है। लेपिडोप्टेरा से संबंधित कीट बहुत सारी प्रजाति के होते हैं। इसमें सभी प्रकार के मक्खी मच्छर व सभी प्रकार की इल्लियों व तना छेदक, फल छेदक सभी लेपिडोप्टेरा से संबंधित होते हैं और कोराजन के अंदर इन सभी प्रकार के कीटों को नियंत्रित करने की क्षमता होती है और लंबे समय तक यह नियंत्रित रहते हैं। किसान भाइयों, इसका इस्तेमाल एक से दूसरी बार नहीं करें, अन्यथा इसका रिजल्ट कम आ सकता है, जो ना के बराबर हो सकता है। कोराजन आपको 30 से 35 दिन का अच्छा रिजल्ट देता है, जो अन्य कीटनाशक से ज़्यादा है। इसका इस्तेमाल सभी प्रकार की फसलें, सब्जियों और फलों पर किया जाता है। किसान भाइयों, इसको किसी भी दूसरे फार्म के कीटनाशक में मिश्रण नहीं करें। बहुत सारे किसान भाई क्या करते हैं कि वो इल्ली को जल्दी मारने के चक्कर में दूसरी कीटनाशक को इसके साथ मिला देते हैं, जिससे इसका इन्फेक्ट कम हो जाता है और यह लंबे समय तक रिजल्ट नहीं दे पाता है। इसी का एक और इंसेक्टिसाइड जो बीएसएफ कंपनी का आता है, जो वेस्टिकोर नाम का होता है, इसमें भी यही केमिकल्स होता है, सिर्फ बीएसएफ कंपनी इसकी मार्केटिंग करती है। आप इनमें से किसी एक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, दोनों के रिजल्ट सेम है। कोराजन की आखिरी बात, इसका डोज कंपनी के बताए हुए नियम से ही डालें, अपनी मर्जी से कम नहीं करें। महंगा होने के कारण यह फिर भी अच्छा रिजल्ट देगा ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं सोचें और यह गलतफहमी भी नहीं रखें। धन्यवाद।